हाय एवरीवन, नमस्ते, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं super fast hair growth drink, जिसे कि आपको खाना खाने के बाद पीना है। आप इसे दिन में दो बार ले सकते हैं। अगर आपके बालों में किसी भी तरीके का इन्फेक्शन है या फिर डेंड्रफ की प्रॉब्लम आपको बहुत ज़्यादा है या फिर आपको हेयर थिनिंग का इश्यू है, आपके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं, तो ये आपके हेयर फॉल को 90 परसेंट तक कम कर देगा। साथ ही ये जो ड्रिंक है ये बीटा कैरोटीन और Biotin से लोडेड है, जो कि आपके बालों को लंबे समय तक काला बनाए रखता है, उन्हें जड़ों से मजबूत करता है और आपके बालों को घना शाइनी बनाता है। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, आप सभी से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के बाद पास वाले बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो अब hair growth drink को हम सीख लेते हैं कैसे बनाना है। इसके लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ने वाली है मेथी दाने की। मेथी दाने को इंग्लिश में हम Fenugreek Seeds भी कहते हैं। ये जो छोटे से मेथी के दाने दिख रहे हैं ना, ये पोटेशियम से भरपूर होते हैं। इसके अंदर विटामिन ए, विटामिन के, विटामिन सी, आयरन, कैल्शियम, फोलिक एसिड, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, जो कि आपके स्कैल्प से डेंड्रफ को छूमंतर कर देती है। साथ ही आपके बालों को घना बनाए रखने के लिए तो रामबाण चीज़ है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो हम इसमें डालने वाले हैं वो है करी पत्ता। अगर आपके पास फ्रेश करी पत्ते हैं तो बहुत ही बढ़िया है, वरना ड्राइड करी पत्ते भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास करी पत्ते का पाउडर है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि आपके बालों को जड़ों से मजबूत बनाते हैं और हेयर फॉल को रोक देते हैं। तो इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको सबसे पहले एक गिलास पानी एक पैन में लेना है और उसमें आपको थोड़े से पाँच से छः करी पत्ते डाल देने हैं। उसमें आपको थोड़े से मेथी दाना डालना है, वन फोर्थ टेबल स्पून के करीब आपको थोड़ा सा मेथी दाना इसमें ऐड करना है। साथ ही अगर आप चाहें तो ये ऑप्शनल है, आप इसमें थोड़ा सा जीरा भी ऐड कर सकते हैं। जीरा डालने से क्या होगा, आपकी कमर पे जितनी भी जितनी चर्बी जमा हो रखी होगी वो सारी भी पिघल जाएगी। साथ ही आपके डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। तो आप चाहें तो इसमें जीरा डाल भी सकते हैं, ऑप्शनल है। एक उबाल आने तक आपको इसे बॉईल होने देना है। उसके बाद छान कर ये hair growth drink पीने के लिए एकदम तैयार है। आप चाहें तो इसमें टेस्ट के लिए थोड़ा सा हनी, लेमन या फिर काला नमक भी ऐड कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है। तो ये जो hair growth drink है आपके बालों में नई जान ला देगा। तो अब बना लेते हैं हमारा सेकंड hair growth drink. इस ड्रिंक को बनाने के लिए भी आपको फिर से एक पैन में एक गिलास पानी लेना है। अब आपको इसमें डालने हैं करी पत्ते। मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोस में आपको करी पत्ते से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताया है। ये आपकी स्किन के लिए भी अच्छा होता है, साथ ही आपकी हेयर ग्रोथ के लिए भी अच्छा होता है। मैंने बताया था कि अगर आप चाहें तो रोज़ तीन से चार करी पत्ते अगर आप खाते हैं ना, तो आपके बालों से रिलेटेड आपको कोई भी इश्यू ज़िंदगी में कभी नहीं होगा। तो आप अगर करी पत्ते खा पाएँ तो और भी बढ़िया है। आप चाहें तो सिर्फ करी पत्तों को ही उबाल सकते हैं और अगर आप चाहें तो साथ में इसमें ज़रा सा वन फोर्थ टेबल स्पून के करीब Amla powder भी ऐड कर सकते हैं। ये आप ऑप्शनल है।
आप चाहें तो सिर्फ करी पत्तों को बॉईल करके उसका पानी पी सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो सिर्फ Amla powder को डाल के उसको भी बॉईल करके पी सकते हैं, या फिर आप चाहें तो थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इन दोनों चीज़ों को साथ में बॉईल करके भी आप इन्हें पी सकते हैं। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं और नहीं छानना चाहें तो आप इसे ऐसे ही पी सकते हैं, क्योंकि मैं इसे बिना छाने ही पी लेती हूँ। करी पत्ते मुझे पसंद आते हैं तो मैं उन्हें खा लेती हूँ। अब अगर आपके पास कच्चा आंवला अवेलेबल है तो आप उसका जूस निकाल लीजिएगा। कद्दूकस से कद्दूकस करके मैंने इसका जूस निकाल लिया है और मैं ऊपर से इसमें आंवले का जूस ऐड कर रही हूँ। तो करी पत्ता और आंवला दोनों ही चीज़ें बालों के लिए बहुत अच्छी होती हैं। आंवले के अंदर vitamin C, vitamin E, keratin पाया जाता है और कैरेटिन से हमारे बाल बने होते हैं। तो ये हमारे स्कैल्प इन्फेक्शन को ख़त्म कर देता है, बालों को काला बनाए रखता है और, और हेयर डैमेज से बनाता है। तो ये hair growth drink, I hope आपको अब तक समझ में आ ही गया होगा जो लोग मेरी वीडियोस को देखते हैं ये कितने ज़्यादा पावरफुल हैं। अच्छा फ्रेंड्स, आप लोगों से मुझे एक बात और कहनी है, अगर आप में से कोई भी मेरी रेमेडी को ट्राई करते हैं, मेरे द्वारा बनाए गए ऑयल्स को आप लोग बनाते हैं, हेयर मास्क अगर आप बनाते हैं, तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पेज पे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। यहाँ पर आप जो भी आप रेमेडी मेरी ट्राई कर रहे हैं उसकी पिक्चर मेरे साथ शेयर कीजिएगा। साथ ही अगर आप स्किन केयर, हेयर केयर से रिलेटेड कोई भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस पेज के जरिए आप मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं।